नेपाल मा बर्तमान सरकार र राजनीतिक नेत्रित्तो प्रती चरम निराषा छाय को बेला भुटान ब्रमान मा रहेका पुर्वराजा ज्यानेंद्र शाहले भने तिहांको राज परिवार बाट नियानो आति थ्यता पाय का छन्, भुटानी राज परिवार का सदस्य हरु उनको बेडबारता जारी छा। उनको भुटानी राजा रम्मुमा बला महरानी संग समेत बेडबारता भॉयको छा। पुर्वराजा ग्यानेंद्र लाई बाताबरान संग्रचन छेत्र का शिखर ब्यक्तितो को अशियत मा भुटान आमंत्रान गरिये को हो। पुर्वराजा को श्वागत मा बिमानी स्थल्मा रेड कार्पेट नहीं वच्याए को थियो। बिमानी स्थल्बाट राजकी अथिती गिरह पुर्य ये को थियो। जहां शाही धर्मगुरु हरूले अभिसेक्र आसर बाचन प्रदान गरेका थिये। सोपस्चात पुर्वराजा बिभिन्न बेडगा धरूमा बेश्था छन। उनले बुटान का बड़ा महराज हालका राजा का पिता जिगमे सिंगमे वांग्चुंग संग बेडबार्ता गरेका छन। डेचेन छोलिंग राजप्रशाद मा सो बेडबारता भायको हो। उनिहरू दुबई दार्जलिंको सेंट जोसेप कलेज का सहपाठी थिये। एशे गरी भुटानी मुमा बडा महरानी संगपनी पुर्वराजाले बेडग गरे का छन। पछिल्लो समय पुर्वराजा को सक्रियता निककई बढ़ेको छ। खासकरी धर्मकर्ममा निककई विश्वास गरने उनि मंदिर हरूमा पुजा पाठमा बेश्तर हने गरे का छन। गतबर्श उनी पुर्वदेखी पस्यम नेपाल का तराइका जिल्लाहरूमा नागरिक अविननन थापना बेश्तर है का छिए। गलतंत्र ले जनतालाहि थप निराश बनाएको टिपपनी गरे का थिये। गरी धेरे नेपाली को मनमा प्रम को बादल बनाए नकरात्मत हावनाद हैलाहि गुत्तियों। हामीरा हमरो परिवारलाई खातक प्रहार हरूपनी गरे का थिये। पुर्वर राजा को सक्रियताले एता गलतंत्र बादी दलका नेताहरूलाई भने पिरोले को छा। यो मामिलामा नेकपा एमालेका देच्छे तथा प्रधानमंत्री केपी सर्मावोली अगाली देखिये का छन। उनी जहीले पुर्वर राजा रा उनको परिवार माथी आक्रोस पोखदे आयका छन।